थार्टीन्थ नंबर ऑफ टॉपिक इस चेंज इन साइजेज और शेप्स अब किस चीज की साइजेज और शेप्स तो कोई भी किसी भी इंसान की आख जो होती है वो जीवन भर एक ही शेप और साइज में रहती है लेकिन नाख और कान का ग्रोथ यानि उनके शेप और साइजेज में चेंजेज पूरी जिन्दगी पर कभी खतम नहीं होते जब तक आप जिन्दा है तब तक उनके साइजेज और शेप्स में बदलावाते रहेंगे इनसान 300 हड़ियों के साथ जनम लेता है लेकिन मरते वक्त सिर्फ 206 हड़ियां बची रहती है तो बाकी की 94 हड़ियां गई कहां इसके उपर अभी भी वैगनानिक रिसर्च कर रहे हैं तर नमबर 15 टॉपिक इस यूमन स्कल यानि मानविय खोपड़ी यूमन स्कल में 26 प्रकार की हलग अलग हड़ियां होती है यानि अवर यूमन स्कल इस मेड़ ऑफ 26 डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्स नमबर 16 टॉपिंगर निल्स टॉपिंगर निल्स है वो भी केरेटीन के बने है अब केरेटीन बहुत मजबूत होता है इसलिए हमारे टॉपिंगर निल्स और आमारे बाल की मजबूताई में कोई फरक नहीं है The 17th number is freezing of body during sneeze यानि छीकते वक्त हमारे शरीर का थम जाना अब जब हम छीकते हैं तो हमारा पूरा शरीर काम करना बन कर देता है यहां तक कि हमारा दिल भी धड़कना उस टाइम के लिए बन कर देता है लेकिन सिर्फ जीकने के short period यानि जस्ट दो या तीन सेकंड के लिए नमबर 18th strongest muscle of human body The strongest muscle of human body is tongue यानि कि हमारी जीब जो है वो हमारे शरीर के सबसे मजबूत मास पेशी नमबर 19 is number of going to bathroom in a single day यानि एक सामान निवक्ति दिन में 6 बार bathroom जाता है यानि एक सामान निवक्ति को जरुवत पढ़े चाहे ना पढ़े कोई भी कैसी भी emergency यो कुछ भी हो तब भी वो दिन में average 6 बार तो bathroom जाता है मतलब जाता है नमबर 20 is time span of food reaching to stomach from mouth भोजन को मूँ से पेट तक पहुँचने में 7 second का समय लगता है कितने 7 second जस्ट 7 second में आपके जो अभी अभी खाना खाया है वो जस्ट 7 second में आपके मूँ से पेट तक चला जाएगा नमबर 21 is taste buds यानि adults यानि कि जो वयस के व्रुद्ध लोग जो होते हैं उनके comparison में बच्चों में taste buds यानि कि स्वाद कलिकाओं की संख्या अधिक होती है नमबर 22 is speed of air when sneezing यानि छींकते वक्त हवा का pressure हवा की speed क्या होती है जब आप छींकते हैं तब आप तब जो हवा निकलती है उसकी speed होती है 100 miles per hour जी हां 100 miles per hour नमबर 23rd topic is glutus maximus इसके बारे में कुछने सुना होगा और कुछने नहीं सुना होगा इसलिए मैं बता देता हूँ कि आपके शरीर की सबसे बड़ी मसलव है जिस पर आप बैठे हैं जब आप जमीन पर पलाठी या क्या बोलते हैं उसको जो भी बोलते हैं आपकी भाषा में उसे जो भी बोलते हैं वैसे दो पैरों को जोड़ के जब आप पैरों के उपर बैठते हैं तो आपका जो हिस्सा जमीन को टच कर रहा होता है उसे Glutus Maximus कहते हैं और वो शरीर की सबसे बड़ी मसल है The number 24th is smallest bone in the human body हमारे पूरे शरीर की सबसे छोटी में से छोटी हड़ी हमारे कान में होगी जिसका नाम है steps यानि कि शरीर की सबसे छोटी हड़ी जो कान में है उसका नाम है steps आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना और ये सब करने से पहले अगर आप चैनल पर अभी अभी आये हो या नए हो तो वो जो लाल वाला बटन है सब्सक्राइब बटन उस पे अपने साफ हाथों से क्लिक कर देना बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और हाँ अगर आपकी कुछ डाउट्स हो इन तत्यों के बारे में आपको कुछ और जानना हो तो आप कमेंट्स में अपने डाउट्स या सेजेशन्स दे सकते हैं